बाप बाप बोलना नहीं, बाप नहीं बोलना, समझे क्या?
किसी के बाप हाथ मत लगाओ।
मैं बहुत अच्छी हूँ, जबान संभाल के बात कर।
दोस्तों, Bigg Boss के नए सीजन यानी सीजन सोलह की शुरुआत हो गई है, जिसमें अलग अलग फील्ड के सोलह कंटेस्टेंट को लाया गया है। कोई रैपर है तो कोई डांसर, तो कोई टीवी एक्टर है, तो कोई डायरेक्टर, और ये सारे ही contestants इस शो को भरपूर टी आर पी दिला रहे हैं। ऐसे में हर बार की तरह इस बार भी हर फैन के मन में ये सवाल आ रहा है कि किस कंटेस्टेंट को पर डे कितना पे किया जा रहा है, क्योंकि इस सीजन में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि बेहद ही पॉपुलर हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि Salman Khan Bigg Boss sixteen को होस्ट करने का हजार करोड़ रुपए चार्ज कर रहे हैं। अगर आपको भी ये शो पसंद है तो आप भी जानना चाहते होंगे इन contestants के पर डे के इनकम के बारे में। तो भाई शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को, इससे पहले कि आपके सब्र का बांध टूट जाए। Number one, Sumbul Touqeer Khan. दोस्तों, स्टार प्लस सीरियल के इमली शो से पहचान बना चुके Sumbul Touqeer Khan Bigg Boss की सबसे कम उम्र की कंटेस्टेंट हैं। उनकी उम्र महज उन्नीस साल है। टेलीविजन सीरियल्स में इन्होंने सबसे पहले साल दो हज़ार नौ में शुरू हुए सीरियल चंद्रगुप्त मौर्य में काम किया था। इन्होंने बॉलीवुड में साल दो हज़ार उन्नीस में आई मूवी आर्टिकल पंद्रह से अपना डेब्यू किया था। इसके अलावा इन्होंने जोधा अकबर, वारिस और इशारों इशारों में जैसे टीवी सीरियल्स में काम किया है। लेकिन इतने सारे टीवी सीरियल्स और मूवीज में काम करने के बाद इन्हें साल दो हज़ार बीस में इमली बनने पर लोगों ने काफी ज्यादा प्यार दिया। दोस्तों, इमली से मशहूर उन्नीस साल की Sumbul Touqeer Khan Bigg Boss sixteen में बारह लाख रुपए पर वीक चार्ज करती हैं और इसी के साथ वो Bigg Boss twenty twenty two की हाईएस्ट पेड कंटेस्टेंट भी बन चुके हैं। Number two, Tina Datta. दोस्तों, Tina Datta को पिछले छह सात सीजन से Bigg Boss में लगातार बुलाया जा रहा था, लेकिन वो इंटरेस्टेड नहीं थे। पर सोचने वाली बात यह है कि जब इन्हें शो पे आना नहीं था तो Bigg Boss इन्हें बार बार क्यों इन्विटेशन भेज रहा था। तो दोस्तों, आपको बता दें, इनकी पॉपुलैरिटी के चलते इन्हें बार बार इन्वाइट किया जा रहा था। उत्तरन टीवी सीरियल में इच्छा के नाम से मशहूर टीना वेस्ट बंगाल के कोलकाता से बिलोंग करते हैं और ये टेलीविजन जगत का एक जाना माना नाम है। इन्होंने उतरन, डायन, शनि और ससुराल सिमर का जैसे हिट टीवी सीरियल्स में भी काम किया है। इसके अलावा ये पांच मूवीज में भी काम कर चुके हैं। इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इनके सोशल मीडिया अकाउंट से लगा सकते हैं। इंस्टाग्राम पे इनके इकतीस लाख यानी तीन दशमलव एक मिलियन फॉलोअर्स हैं और Bigg Boss sixteen में ये आठ से नौ लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number three, Nimrit Kaur Ahluwalia. दोस्तों, पंजाब की रहने वाली निमृत को उनके फैंस छोटी सरदारनी के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये छोटी सरदारनी टीवी सीरियल्स में काम कर चुके हैं। वैसे ये एक लॉयर भी हैं। इनकी सोशल मीडिया पर काफी अच्छी फैन फॉलोइंग है। इनके इंस्टाग्राम पे ग्यारह लाख फॉलोअर्स हैं और ये Bigg Boss sixteen में आठ लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रही हैं। Number four, Manya Singh. दोस्तों, Manya Singh Miss India runner up रह चुके हैं। इनके पिता एक ऑटो ड्राइवर थे। इन्होंने काफी ज्यादा स्ट्रगल किया है। जब ये महज चौदह साल के थे तभी ये अपना करियर बनाने के लिए अपने घर महाराष्ट्र के कोल्हापुर से भागकर मुंबई चली आईं। उस समय इनके पास न कोई सोर्स ऑफ इनकम था, न ही खाने और रहने का ठिकाना। इनके पास कुछ था तो वो थे इनके बड़े बड़े सपने, और उनका इन सपनों के प्रति डेडिकेशन उनके माता पिता को दिख गया, जिसके चलते वो अपनी बेटी को मुंबई से वापस अपने घर कोल्हापुर ले जाने के बजाय अपनी बेटी के साथ मुंबई में ही शिफ्ट हो गए। मान्या के पिता ओम प्रकाश एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर हैं।
जीवन में इतने उतार चढ़ाव के बावजूद मान्या कभी भी डीमोटिवेट नहीं हुई। आपको बता दें, मान्या मिस इंडिया साल दो हज़ार बीस की रनर अप भी रह चुकी हैं, लेकिन उनके हालातों में ज्यादा कुछ सुधार नहीं हुआ। मान्या के मुताबिक उन्हें दो साल में सिर्फ एक कमर्शियल एड ही ऑफर हुए। उनको ज्यादा इंग्लिश नहीं आती, जिसके चलते उन्हें ज्यादा एड्स नहीं मिले। इसलिए वो Bigg Boss 16 में आई ताकि वो नेम फेम और साथ में मनी भी कमाएं। Bigg Boss 16 में मान्या आठ लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रही हैं। Number five, M C Stan. दोस्तों, महाराष्ट्र के पुणे के रहने वाले MC stan का रियल नेम अल्ताफ शेख है। इन्हें सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी इनके गाने डब्ल्यू ए टी ए से मिले। Bigg Boss के घर में घुसते ही Gautam-Vig MC stan से बिना बात के ही भिड़ गए थे, जहां पर इन दोनों के बीच तू तू मैं मैं इतनी ज्यादा बढ़ गई कि बाकी contestants को बीच बचाव करने के लिए बीच में कूदना पड़ा। हालांकि ज्यादातर contestants ने MC stan का ही साथ दिया। दोस्तों, MC stan उर्फ अल्ताफ शेख Bigg Boss 16 में सात लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number six, Sreejita Dey. West Bengal में जन्मी Sreejita Dey T V serial actress और एक मॉडल हैं। ये उतरन टीवी सीरियल में मुक्ता राठौड़ और नजर टीवी सीरियल में दिलरुबा की भूमिका में नजर आए थे और इनके इन शोज से इन्हें अच्छी खासी पहचान भी मिले। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये Bigg Boss 16 में छह लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रही हैं। Number seven, Shiv Thakare. दोस्तों, शिव Bigg Boss मराठी टू के विनर रह चुके हैं और ये Bigg Boss 16 में पांच लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number eight, Sajid Khan. दोस्तों, Sajid khan बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर हैं। इन्होंने साल दो हज़ार छह में आई मूवी डरना जरूरी है से एज ए डायरेक्टर बॉलीवुड में डेब्यू किया था, लेकिन उसके बाद से इन्होंने जो भी मूवीज बनाई वो बॉक्स ऑफिस पे कुछ खास नहीं कर पाई। बीच में ऐसी भी खबर आई कि Indian Film and Television Directors Association ने Sajid khan के लिए मूवी डायरेक्ट करने पर बैन लगा दिया है, क्योंकि इनके फीमेल कलीग्स ने इनके ऊपर सेक्सुअल मिसकॉन्डक्ट का ब्लेम किया था, जिसके चलते अब इन्हें Bigg Boss में भी आना पड़ा। Bigg Boss में इन्हें चार से पांच लाख रुपए पर वीक पे पे रखा गया है। Number nine, Ankit Gupta and Priyanka Chahar Chaudhary. दोस्तों, उड़ाड़िया में इन दोनों की रील जोड़ी Bigg Boss को इतनी ज्यादा पसंद आई कि Bigg Boss 16 में इन दोनों की एक साथ एंट्री करवाई गई, जिसके बाद इनके फैंस को लगने लगा कि कहीं ये दोनों रियल लाइफ कपल तो नहीं है। और मौके पे चौका लगाते हुए Salman khan ने भी इनको कहा कि एक लड़का और एक लड़की कभी दोस्त नहीं हो सकते। आपको बता दें, ये दोनों ही Bigg Boss 16 में पांच लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number ten, Gautam Vig. दोस्तों, Gautam-Vig भी एक एक्टर हैं। इन्होंने एक्टिंग करियर की शुरुआत नामकरण टीवी सीरियल से साल दो हज़ार सोलह में की थी और ये साथ निभाना साथिया टू, नमस्कार, पिंजरा खूबसूरती का, अग्निवायु और इश्क सुभान अल्लाह जैसे सीरियल्स में काम कर चुके हैं और अभी ये Bigg Boss 16 में हैं। ये Bigg Boss 16 में चार लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number eleven, Gori Nagori. अपने ठुमकों के साथ Bigg Boss के घर में झगड़ा करने वाली Gori Nagori भी किसी से पीछे नहीं है। दोस्तों, आपको बता दें कि गौरी सिंगर, डांसर और एक स्टेज परफॉर्मर भी हैं और ये भी Bigg Boss के घर में धमाल मचाने आई हैं। आपको बता दें कि इन्हें हरियाणवी और राजस्थानी शकीरा के रूप में जाना जाता है।
गौरी ने एक बार बताया था कि जब वो नौ साल के थे तो वो टेलीविजन देखकर डांस सीखते थे। एक दिन उनके परिवार वालों ने उन्हें डांस करते हुए देख लिया, जिसके बाद उनके परिवार वालों ने उन्हें बहुत डांटा और कमरे में बंद कर दिया। लेकिन उन्होंने फिर भी अपने सपने को पूरा किया और आज Bigg Boss सोलह में इतना ज्यादा फेम कमाने के साथ साथ वो चार लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रही हैं। Number twelve, archana gautam. दोस्तों, आपकी चहेती और Bigg Boss सोलह की कंटेस्टेंट अर्चना Bigg Boss के घर में चारों तरफ नजर आ रही हैं। अब जिधर भी नजर उठाकर देखेंगे आपको सिर्फ अर्चना ही अर्चना नजर आएंगे। अर्चना एक मॉडल और पॉलिटिशियन है। Archana Miss Bikini India twenty eighteen का टाइटल भी जीत चुकी हैं और इन्होंने बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत ग्रेट ग्रैंड मस्ती से की थी, जिसके बाद इन्होंने कई और फिल्में भी की। इन्होंने कई सारे आइटम सॉन्ग्स भी किए हैं और प्रेजेंट में ये Bigg Boss सोलह की कंटेस्टेंट हैं। आपको बता दें ये तीन लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रही हैं। Number thirteen, Abdu-Rozik. दोस्तों, इनसे मिलिए, यह हैं छोटे भाईजान जो कि आपको सल्लू भाई की अपकमिंग मूवी किसी का भाई किसी की जान में नजर आएंगे। Abdu-Rozik तजिकिस्तान के जाने माने परफॉर्मर हैं और बाकी एक्टर्स की तरह ही इनके फेम ने भी इन्हें Bigg Boss सोलह में पहुंचा दिया है, जो इन्हें सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हसबुल्ला से फाइटिंग और आर्ग्यू करने की वजह से दो हज़ार इक्कीस में रातों रात इंटरनेट सेंसेशन बनने से मिला था। इनकी सोशल मीडिया पर जबरदस्त फैन फॉलोइंग भी है। इनके इंस्टाग्राम पे प्रेजेंट में पाँच पॉइंट तीन मिलियन फॉलोअर्स हैं। दोस्तों, देखने में अब्दू भले ही भोले भाले से पाँच साल के बच्चे लगते हों, लेकिन इनकी उम्र उन्नीस साल है। असल में जब ये छोटे थे तभी इन्हें रिकेट्स की बीमारी हो गई थी। दोस्तों, ये एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें ह्यूमन बॉडी में बोन्स का डेवलपमेंट रुक जाता है, जिसके चलते इंसान की हाइट नहीं बढ़ती। अब्दू की फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी न होने की वजह से उन्हें समय रहते ट्रीटमेंट नहीं मिल पाया, जिसके चलते इनकी हाइट बढ़नी रुक गई। हालांकि इस बात पर इन्होंने अभी तक कुछ नहीं कहा है। अब ये फिलहाल में कुछ दे रहे हैं तो Bigg Boss सोलह के contestants को अपनी क्यूटनेस का डोज, जिसके बदले ये Bigg Boss के स्टेज से चार लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number fourteen, Shalin Bhanot. Shalin Naagin serial में केशव के नाम से फेमस थे। इसके अलावा इन्होंने नच बलिए, सूर्यपुत्र कर्ण और नागिन जैसे सीरियल्स में काम किया है। बॉलीवुड में इन्होंने साल दो हज़ार छह में आई मूवी प्यारे मोहन से अपना डेब्यू किया था। इसके अलावा इन्होंने देवदूत मूवी में भी काम किया था। Bigg Boss सोलह में ये चार लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। Number fifteen, Soundarya Sharma. Soundarya Sharma एक इंडियन एक्ट्रेस और मॉडल हैं जो कि हिंदी मूवीज में काम करते हैं। इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत साल दो हज़ार सत्रह में आई मूवी रांची डायरीज से की। इसके अलावा भी इन्होंने कई और फिल्में की। इसके अलावा इन्होंने रक्तांचल टू वेब सीरीज में भी काम किया। दोस्तों, प्रेजेंट में सौंदर्य शर्मा Bigg Boss सोलह की कंटेस्टेंट हैं और ये Bigg Boss सोलह में तीन लाख रुपए पर वीक चार्ज कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये थे वो कंटेस्टेंट जो कि Bigg Boss सोलह में इस बार आए हैं। वैसे दोस्तों, इनमें से आप किसे सपोर्ट करते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर ऑन कर लें। धन्यवाद।